फ्रेंड जब लगान के स्क्रिप को लेकर आचुतो गोवारी का प्रोडूसर के पास जा रहे थी तो उनके हाथ से निराशा लगी थी वो इसलिए कि कोई को प्रोडूसर इस मूवी को करने के लिए तयार नहीं था उनका कहना था कि स्कोर्ट मूवी को कौन देखेगा और किसी ने इस मूवी को एकसेप नहीं किया फिर लास्ट में आचुतो आमिर खान के पास गए फिर क्या था किसमर के ताले खुल गए और आमिर खान ने इस मूवी में सिर्फ एक्टिंग नहीं की बलकि इसे प्रडूस भी किया और वो मूवी जिसे सबने रिजेक्ट किया था एक टाइम पर वो आज बॉलिवूड के लेजंड मूवी में से एक है जो की ओसकार में जाकर भी आ चुकी है आज हम बात करने वाले हैं इसी मूवी के बारे में तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखें और वी इस किया गया था और इस मूवी को 20 साल पूरे हो चुके हैं तो आज मैं बात करने वाली हूं इस मूवी के रिव्यू के बारे में और कास के बारे में इस मूवी को IMDV पर 8.1 आउट ओफ 10 की रेटिंग मिली हुई है इस मूवी को डारे किया है आशुतोर गोवारी करने और प्रोडूस किया है आमिर खान में वहीं डायलोग के पी सक्षेना ने लिखे हैं और जो इंग्लिस डायलोग है वो आशुतोर गोवारी करने लिखे ह और म्यूजिक की बात करें तो वो दिया है एयार रह्मान ने इस मूवी में आमिर खान लीड डोल में नतर आया थी मूवी में भारती एक्टर और ब्रिटिश एक्टर ने मिलकर काम किया है अगर हम कास की बात करें तो आमिर खान ग्रेसिय सिंग, रैचल शैली, पॉर्ग ब अगर भारतियों ने ये मैच जीत लिया तो उन्हीं लगान नहीं देना और फिर होता यह है कि इंडिया इस क्रिकेट मैच जीत जाते हैं अगर हम बॉक्स ओपिस कलेक्शन की बात करें तो इंडिया में लगबग 34 करोर 30 लाग का बॉक्स ओपिस कलेक्शन है वो वर्ल्ड वाइट की बात करें तो लगबग 65 करोर 99 लागता कलेक्शन इसने किया था पाकिस्तान से 70 किलमेटर दूर इसकी शूटिंग चुरू हुए थी जी हां 19-20 तार पहले भुज में एक ऐसी एतिहासिक फिल्म की शूटिंग हो रही थी जिसके बढ़ने में तमाम अर्चणे सामने आई थी लेकिन कहते हैं ना सच और साहस हो जिसके मन में अंतिमे जीत उसी की होती है और ये जीत थी आमिर खान और आशुतरस गोवारिकर कुछ मुठी भर ग्रामेडों के होसलों की जीत सिनेमा की कठी न्यात्रा पूरी हो जाने की जीत 15 जून 2001 में एतिहास एक फिल्म लगान रिलीज हुई थी तीन घंटे 42 मिनिट के ये फिल्म अमेरिका, कैनडा, सीरिया, दक्षिन कोरिया, नौवेव, अफगानिस्तान, स्विजर लेन के फिल्म फेस्टिवल का हिस्सा होते हुए पूरसकार तक का सफर तैकर चुकी है लेकिन इस फिल्म की कहानी को सिनेमा के रूप एले परदे तक पहँचाने का सफर बहत चुनोटियों से भराता है इस फिल्म के जरेए आमिर खान ने प्रोडूसर तक बनने का फैसला किया था कियोंकि इस दोकिम भरी फिल्म को कोई भी प्रोडूस नहीं करना चाहता था पहली बार कहानी सुनने पर तो आमीर ने भी इस फिल्म में कोई भरوسा नहीं जताया हाला कि कुछ मैनों बाद जब एक बार फिर आशुतोर गोवारीकर ने इस फिल्म की कहानी सुनाई तो आमिर खान काफी एमोशनल हो गए थे और माता पिता से सहमती मिलने के बाद आमीर ने खुद इससे प्रड्यूस करने का पैसला किया गुजरात में आये खतरनाग भूकम से भुच का एक हिस्ता बंजर था पचास डिगरी की भीशन गर्मी थी इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी और रेतिली हवाव के चलते फिल्म को शूट करना आसान नहीं था इस फिल्म की मैकिंग के दोरान आशुत और घायल भी हो गए थे और उन्होंने कई दिन सेट पर लेटे-लेटे ही डायरेक्शन का काम किया था कमान समाली थी फिल्म के शूटिंग के चुनोती पूर्ण होने के चलते इस फिल्म की मैकिंग पर भी एक फिल्म बनी जिसका नाम है चले-चलो लगान बनने की पूरी कहानी सत्यजीत भठकल ने लि पर लेटी की थी आमिर खान ने बुच के एक गाउं को गोद भी लिया था लगान रील और रियल लाइफ में एक इंसान के असंभव सपनों और पैशन की कहानी थी फिल्म में जहां भुवन अंग्रेजों के खिलाफ रहा था वहीं आशुतोष तमाम चुनोतियों की बीच अपने फिल्म को लेकर स्ट्रगल कर रहे थे आमिर खान और ग्रेसी सिंग स्टार लगान को 20 साल पूरे हो चेके हैं आशुतोष की ये फिल्म आमिर की फिल्मी करियर की बेस्ट फिल्मों में एक साबित हुई थी इन एक वक्त ऐसा भी था जब इस फिल्म को कोई भी नहीं क करना चाहता था एक इंटर्यू में उन्होंने इस बात का खुदासा करते वे कहा था कि जब शुरुआद में आशुतोष लगान के स्टोरी लेकर आये थे तब पांच मिनेट सुनने के बाद मैंने मना कर दिया था उस समय मुझे लगा कि जो लोग कम बालिश की वज़े से लगान नहीं दे पा रहे हैं वो रोग अंगरे जो के साथ क्या क्रिकेट खेलेंगे मैंने आशुतोष से कहा कि ये स्टोरी तो अजीब है मुझे कोई दूसरी स्टोरी दो इसके बाद आमीर ने आशुतोष को किसी दूसरी एक्टर को अप्रोच करने के लिए कहा लेकिन आ कि ये फिल्म तुम्हें करनी चाहिए फिर बस रिजल्ट आपके सामने है आपको बता दे के लगान के शूटिंग के दवरान मिले थे किरण और आमीर आमीर और किरण की मुलाकास फिल्म लगान के सेट पर हुई थी आशुतोष की फिल्म लगान में किरण राओ असिस्टें दोनों में दोस्ती हुई फिरिया दोस्ती प्यार में बिदल गई और दोनों ने 2005 में शादी कर ली किरन ने शादी के बाद खुद की पहचान कायम रखी उन्होंने धोबी घार फिल्म का डिरेक्शन किया इसके अलावा वो टीवी शो सती में उजयते और शीप आफ टीसी से स का तराक हो गया था रीमा से आमिर के दो बच्चे एरा और जुनैद है इस फिल्म से जुड़ी कोई और बाते भी है जिने लोग नहीं जानते आपको बता दू कि इस फिल्म में बुवन के रोल के लिए आशुतोर्स ने आमीर से पहले शारुख खान और दूसरे एक्टर्स को काम मिला जो कि एक न्यू कमर थी बड़ी बड़ी एक्ट्रिस इस फिल्म से हाथ दो बैठी और इस फिल्म का अब मुकाम क्या है ये तो आप सब लोग बहुत अच्छे से जानते हैं इस फिल्म में आपको बेहत इमोशन देखने को मिलता है कहीं कहीं रोना आ जाता है और एक परसेंड लोग भी जोनों मिस कर दिया होना इस मूवी को वो जरूर देखें तो फ्रेंड्स यही थी लगान से जुड़ी है कुछ बाते जो मुझे आपसे शेयर करनी थी आयोप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दें और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो फ्लीज सब्सक्राइब कर दें आप लोग का सपोर्ट चाहिए ताकि मैं ऐसे ही वीडियो और बना सकूँ मुझे मोटिवेशन मिलता रहे तो चलिए मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में